हेलो एवरिवान और वेल्कम बेक टो कॉमर्स आफ्टिट्यूड फ्रेंड्स एही कॉमर्स आफ्टिट्यूड यूट्यूब चैनल रे शी एच एसी प्लस टू सेकेंड डियर कॉमर्स पिला मननों को पाईं क्लासेज गुडिको अपलोड को रा जेवो छी सो बर्तवान जेमिती आमें कही तिले जे आजी ठारू माने जानुवारी एट टूथाउजन प्वेंटी वान ठारू बर्तवान लगातार प्लस टू सेकेंड डियर कॉमर्स पिला मनों को पाईं वीडियोज अपलोड करा जिबो एही यूट्यूब चैनल रे सो जदी तुम्हें बाने फर्स टाइम पाई चैनल को विजिर करूचा चैनल को सस्क्राइब करीनियो एबंग साइट रे जो नोटिफिकेशन आइकों टी आइकों टी आइक्टिव करीनियो एबंग निजो फ्रेंड्स हर कर ले जो मने भी अच्छनती सम्मस तिंग साईता विडियो श्यार करा बिकोज एचनल रे फ्री आफ कोस्ट है कॉमर्स रो विडियो प्रोवाइड करा जाऊची सो निजे बेनिफिट नेवा साही तो निजो फ्रेंड्स मानुको भी बेनिफिट नेवारा सुजग दिया ओके तुम्हें माने बेटर जाने चाएकों लिब्र कर भा आजीरो क्लासरा में जानी बा एकोनोमिक पोलिसी माने कोण। कोण पाइँ ये जो एकोनोमिक पोलिसी 1991 ती आसीला एबंग ये थीरे मेजर चेंजेस करा जाई थीला द्याटीज लिब्रलाइजेसन प्राइजेसन ग्लोबालाइजेसन यारो मेनिंग कोण । नमरे या उपर questions पिले आसे, मूँ प्रथम मुरु कही दूची, questions कोणासे, ना सटकोशिन आसी जाए बेड़े बड़े नी उइकनोमिक पॉलिसी ए मस्याटे को पचारी दिये, नहले तुम्हों को पचारी दब ल, P, G, short form पचारी दब, LPG रो full form टे काण, नहले LPG रे L स्टा अला भाबरे बुजिवाक को ट्राय करा, देखा, वीडियो टी जेत्य लंबा हाऊची, सेत्रे कोण सी तुम्हों को प्रोब्लेम नहाबा दरकार, विकाज एक्जाम आसी तो एनकोरी तुम्हों को जेत्य समय हेले भी, टाइम कंट्रिबूट करिवाक को पड़िवा पिले, पेसेंस है तो विडियो टी को देखा, जाहा जाहा नोट्स करा जेऊची ताकू करा, एबंग बही कुम्हों पड़िवा, स्टील जदी तुम्हों कोण सी कन्फीजन आसुची कंसेप्टर, देन यू केन आस्क में आस्क में बॉक्स बिला, अदर्वाइज आ अल्लेडी शे अर्थिक अबस्ता कोईला आमें कॉण भूच्यू, देसर इनकम स्टाटस, आमा देसर सपोज लाइक भारत अरे केते इनकम हुची, इनकम केते जेनरेट हुची, केते खर्चो हुची, पोपुलेशन केते हुची, सेयो नुसारे गरी वीर रेट, पवर्टी रेट केते आमें केते हुची, आमें केते एक्सपोर्ट करूची, केते इम्पोर्ट करूची, सो ए सब जिन्सों को ओवरली जो दियामें गोटे वाड रेट, डिफाइन करीवा ताकवा में कोई एकोनोमिक, हैला, तो जेते वड़ भी भारत अरे, भारत केंबा जेकोनों सी भी देसर, एकोनोमिक कंडिशन्स टी नेगेटिव है जाए, खराब अबस्ता पड़े यासे, और था देसर लोस रे चालू थाए, देसर पाखरे पोईसान न थाए, खर्चो करीवा पाई, देसर गरीबी बड़ी बड़ी चाली थाए, अनेम्प्लोएमेंट बड़ी बड़ी चाली थ इधिले किछी मोडिविकेशन करा जाय, ता सुर्टो किछी नुवा रूल्स और रेगूलेशन्स मोध्यों करा जाय, आमरो इकोनोमिक कंडिशन्स टी केमीती बेटर ही पारीब, शेतिपाई एकोनोमिक पोलीसी गुडिको डेवलाप करा जाय बा फार्मुलेट करा जाय। देशवर हो economic conditions टिक एमिती अच्छी, for example, national income, GDP, gross domestic product, gross national product, work capita income, जहाको तुम्हें मुंदपी छाय आयो भी वली जानी चो, FDI और ताथ foreign direct investment, FPI, foreign portfolio investment, inflation rate, balance of payment, हुए तो ए सबु टार्म गुडिको तुम्हों मानों कु नुआ लागू थाई पारे, एड़ो सबु economic term, जत्ता वाल तुम्हें economic पड़ीबो, या उपर better out के अधिख्या पड़ीबो, जो बर्तमान पे खाली एतिकी जानी थाओ, जो एगुडिको उच अंती किसी indicators, किसी terms, जो उड़को की, आमों देशवर economic conditions कुँ define करनती, ओके, एगुडिको देखी की ही आमें जानी पारू, जो आमों economic structure उची पिले तिनी प्रकार्न, capitalist economic, socialist economic, and mixed economic, तुम्हें 10th class रे पड़ीति भो, पुंजी बाद अर्थनिती, समाज बाद अर्थनिती, आण्ड मिस्त्रीत अर्थनिती, ओके, जो पुंजी बाद अर्थनिती रे कौन कोईला, ना देखा, जो देशवर गुडिको पुंजी अर्थनिती कोई फोला करोंती, सेमानांकर अधिका फोकोस प्राइवेट सेक्टर उपरे थाए, हला, गवबमेंट सेक्टर मानकर उपरे न थाए, बाद गवबमेंट अर्गानाइजेशन उपरे न थाए, अबजेक्टिव हुची केबड़ प्रोफित अर्निंग करीबा पोसिबूल, ओके, तेनुकरी, जोग जागार, इंपोर्टान्ट रही बस हे, जागार, एमुँँ टिक्के स्लो ही जिभी, अधरवाइस टिक्के स्पीड रहे मुझ जिभी, बुजी हुची, सो क्यापिटलिस टिकोनोमीर तुम्हें तीनीता जिन समान रखा, क्यापिटलि लाइक, इुएस एरे, एई क्यापिटलिस्ट एकोनोमीक को फ़लो करा जाए, सेकेंड असीला, सोशियलिस्ट एकोनोमीक और्था समाजबाद एकोनोमीक, समाजबाद एकोनोमीक इरे, पॉब्लिक, प्राइबेट सेक्टर बेसी इंपोर्टान्स दिया जाए नी, रेधर, पॉब्लिक सेक्टर बागवब्लिक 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 सेक्टर रसिया, रसिया रे सोशालिस्ट एकोनोमिक फालो करा जाए, ओके, and last one is mixed economic, that is, मिस्त्रित अर्थनिती, मिस्त्रित अर्थनिती रे importance काँ करा जाए, जहे तोड़ी mixed कोईला, तेनु करी, it is the mix of both capitalist economic and socialist economic, so importance on both private sector and public sectors, अर्थनिती, and country like India is following or is followed the mixed economy, तेनु जदी भी तुमो को किये पच्चारे जाए, आमों इंडियारे कोई टाइप रो एकोनोमिक फालो करा जाए, then you can simply say them, say to him, कि mixed economic फालो करा जाए, ओके, सो मनरेब इंडियारे आमोरो mixed economy फालो करा जाए, बुजी यहला structure तीनु टी, एगुडिक अल्लेडी तुमें पढ़ी चो, टेन्थ क्लास रे पढ़ी चो, सो प्लसुरे भी तुमों बहरे किची-किची लेखा जाए थाए, ताको तुमें फालो करीब, जोटा मंजी जिन्सो मुएटारे तुमो कु सोटरे कोही देली, fine, move to the next point, आच्छा, now, why economic policy was announced by the government of India, कोन बहें government of India द्वारा economic policy announced करा जाए थेला, पिले बर्तमान तो आमें 1991 रो economic policy पडुचे, बट ता पुरबरु भी अल्लेडी आमोर पुरुना economic policy पास करा जाए थे, बट से economic policy रे किची चेंज करा जाए थेला, बाजो steps गुडी को निया जाए थेला, से गुडी को ठीक भावरे fulfillment हेई पारीला नाही बोली, 1991 रे again new economic policy को announced करा गला government of India द्वारा, तो आजी देखिवा बटतमान, उने सा सच्चाडिसमा सी आप पुर्भुरुट देसवरा conditions को आण थेला, ओके, आण केब economic problem को overcome करीवा पाई, ताको ठीक करीवा पाई, बाज देसवरा conditions को ठीक करीवा पाई, economic policy formulate करा गला, develop करा गला by the government of India, ओके, आच्छा, सरवा प्रथमया में जिबा, आमों देसवर इंडिपेंडेंस हेला के बे 1947 रे, सो तिक्के पाच्छु को पढ़े बा, 1947 रो पुर्भुर electricity, एगुडिकर व्यवस्ता भला आबर नो थिला, education facilities भला नो थिला, देखा एडि, education facility लेखी ची मने, तुम्हें जानी बोजे, education facility भला नो थिला, विकाज उपरे तमों कोई लिने आठी, economic problems बोली, तो सब गुडिको यहला problem, एगुडिको ठीक नो थिला, infrastructural problem थिला, education problem थि प्रोभाइड करा जेए पारो नो थिला, and bad planning and development, ठीक भाबर कोणसी भी जिनसर सठीक planning करा जेए पारो नो थिला, कि development करा जेए पारो नो थिला, भुजिवची, तो एगुडिको रोईची किछी problems, एहा बेती तभी online नो बहुत problems थिला, बाट मुँ यहा वितरु किछी point out कर कि एथारे नोट करीची, तो तुम्हें जदी बही रीड करीब, तो तुम्हें more information पारीब, अधिका क्रोण प्रोब्लेंस थिला, तो एही बड़ी भाबरे बहुत गुड यह problem से आमारो देसो इंडिपेंडेंस हबा पुर्बरु थिला, तो फाइनली आमा जानी चे 1947 रे इ 1947 पुर्बरु आमों इंडिया रस्या को फ़लो करीकी, सोसियालिस्ट, सोसियालिस्ट एकोनोमिक को फ़लो करू थिले, ओके, आमें पुर्बरु पडिले जे इंडिया कोण मिक्स्ट एकोनोमिक को फ़लो करे, बट 1947 पुर्बरु रस्या को फ़लो करीकी, इंडिया सोसियालि 1948 रे फाइनली गोब्मेंट डिसाइड कले जे आमें गोटे नुआ इनिस्येटिव नभा सेथी पाई 1948 रे New Industrial Policy 1948 जो NIP लेखी ची तामाने उजी New Industrial Policy 1948 अनाउंस करा गला बाइदी Government of India शेते बड़े प्राइम मिनिस्टर थिले किये ना नहरू ओके अन्ड एई तरे कौँ करा गला ना किची स्टेप्स निया गला किची इनिस्येटिव निया गला किची प्लान करा गला एगेन 1956 रे आउगोटी ए तुम्होर इंडस्ट्रियल पॉलिसी को डेवलप करा गला धाट इस New Industrial Policy 1956 पिले 48 परे 56 रे डेवलप करा गला ओवरली देखिले 1948 और 1956 रे किची एगोडी को अबजेक्टिप्स रही थिला कौनकण अबजेक्टिप्स रही थिला ना राइज इन्द स्टान्डर अफ लिविंग लोको मने जो रही चन्ती तांकर स्टान्डर अफ लिविंग से माने केमिती भला खाद्यों घाए भला पो अबजेक्टिप्स रही थिला नेक्स्ट रिड्यूसिंग अन्प्लोइमेंट अन्प्रावर्टी सेई समयरे बेरोजगार एबं गरीवी अधिका है जाई थिला तेनू केमभुली भावर याकू कमा जाई पारिबो तामध्यों टार्गेट करा जाई थिला नेक्स्ट डेव अबजेक्टिव थिला 1948 आजवेल आज 1956 न्यू इंडर्स्टियल पॉलिसी रहे ओके अन्द लास्ट वान आवाइडिंग फोरेन कंपेटिशन्स ठू टेरिफ मेजर्स तेनू बिदे सरू जो कंपानी माने इंडिया रे ट्रेड करू थिले कि जाहा भी करू थिले तो इंडि टारीफ होची किछि नाई टारीफ र अर्थ होची गववर्मेंट को द्वारा किछी टैक्स लगा गला किछी चार्जस लगा गला जाहां द्वारा कि फोरेन कोंपेटिशन्स को कमे आज़े पारिभो यह उचि किछी अबजेक्टिव्स मुँ एठारे एत्ती कि लेखी ची पारिलानी एगेन 1956 रे किछी नुआ पॉलिसीस फर्मुलेट करा गला, किछी नुआ अब्जेक्टिब सेट अप करा गला, ओके? तो एई बली भावर है, आमों देश वरे नियू एकोनोमिक पॉलिसी कंटीनियू है चालला तिल 1990, ओके? बड़ जेमिती की कुहा गला, एई पीरियोड रे, 1947 रू 1990 जाए, मुख्य तो अधी का इंपोर्टांस कहा कु दिया जाओ तिला, ना पॉब्लिक सेक्टर यूनिट कू, पॉब्लिक सेक्टर यूनिट्स, जो रहीले, गवर्मेंट अंडर्टेकिंग्स, जो सेक्टर्स गुड न थिले, ओके, तिनों अब्जेक्टिब मोझ यो थिला, जो केमिती आमें, पॉब्लिक सेक्टर यूनिट गुडी कू, डेवलोप्मेंट करेई पारी बा, बड एथी रे, गवर्मेंट फेल ही जाई जाई थिले, सेमाने जो टार्गेट रोखी थिले, जो पॉब्लिक सेक् असुबिधाब जे फिस्काल डेफिशिट माने काण। तो बर्तवान पाइं तुम्हें एत्तिकी जाना जे एगुडिको देश्वर पाइं गोटे बाड सिचुएशन्स थिला पोच्छरे जानीवा जे फिस्काल डेफिशिट माने काण। करजर रेट आमोर, बाग करजर आमाउंट आमोर, जीडिपी रो 50% जा ही जी जी तला, एत्ते आमोर देश करजर करी दी तला, बिकास देश पाकरे पोईसा ही न थिला, एगरी कल्चराल लाने इंडस्ट्रियाल डेवलोपमेंट भी स्लोडाउन ही जी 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 तला, एई बोड़ी भावबरे बहुत प्रोब्लेंस देखा देए तला, या बेती तभी अन्यान आहुरी प्रोब्लेंस देखा देए तला, कुहा जाए जे 1990 मोसियारे भारत पकरे टंकार एत्ते अभाव देखा देए तला, जे RBI, Reserve Bank of India, and State Bank of India पकरे जाहा भी गोल्ड थिला, तकुसे मने, मोर्गेज आकारे रखी दी थिले, तेनु एत्ते खराब सिचुएशन सामों इंडियारे आसी जी थिला, बर्तमांत तुम्हें देखुचा सम्मस्तिंगों पकरे टंका पकरे अची बड़ थरे इमाजीन करिकी देखा सेत्ता वड़े माने देशो पकरे मात्र 7-5 दिन खाद्यों खाई बार पकरे देशो पकरे बंची जी थिला, देशो कहां कहला, इंडिया कहां कहला, IMF, International Monetary Fund and World Bank, यांकु मध्यों लोन मागिले, किन्तु एमाने भी लोन दबा कु मना कर देले, पकरे बिकास जर्माना करें जाई जे तुम्हों देशोर घallo करें नाई, आमे अल्लेडी तुम्हों को बहुत चारा कंडिशन को देवलोप करें पकू, देशोर से टूंका बढ आ ही पकरी पकू, तो फाइनली वर्ल्ड बैंक एबंग आइमेफ र प्रपोजाल कुँ अक्सेप्ट करी कि आमार 1991 रे न्यू एकोनोमिक पॉलिसी बान न्यू इन्डेस्ट्रियल पॉलिसी 1991 फर्मूलेट करा जाई थिला एई एकोनोमिक पॉलिसी रो अब्जेक्टिव कण थेला मुख्यत अब्जेक्टिव थेला जे आमा देश्टरे जू खराब सिचुएशन्स गत्ती करूची एकोनोमिक कंडिशन्स जो स्लोडाउन है जाई ची शेगुडिको केमिती बेटर करी अब देश्टर पाखरे टंका आसी की पहुची बो से जिन्सों कु मुख्यत आखिया अगर रखी की नियू एकोनोमिक पॉलिसी कु आनाउंस्मेंट करा जाईतला बाइदी गवोमेंट अफ इंडिया ओके आच्छा बर्तवान मुँ जहाबी डिसकोस्चन कली से जिन्सों कुडिको एठारे लेखा जाई नुआ एकोनोमिक पॉलिसी आसीला से जिन्सों भी जानिबा दरकार बिकाज बेस ताकु जोदी आमें न जानिबा ताले लिब्रलाइजेशन, प्राइबेटाइजेशन, ग्लोबालाइजेशन के बड़े तिन्टा जिन्सों कु जानिदेले कौन लाभवब बुजी उची ए जिन्सों कु जानिबा पूर्बोरु आमो कु जानिबा कु पड़िवोजे एकोनोमिक पॉलिसी कोण देशहरे केटे-केटे थर में केबेकेबे एकोनोमिक पोलिसी फरमूलेट करा जाइए थिला कोन पाहिए एकोनोमिक पॉलिसी आसे एबुँंग नायन्टी-नद्टी वींटी एंडीे कॉन पें एकोनोमिक बलिशी कोड़ा गल्या कॉरा गल्या, गुजिवे भी चुछी कुह, सब्सक्राधर खांगिisी एकोनोमिक नुपरमेंट है wanna अच्छी कॉला से भी प्रीपेस्टारू, at the time of independence, economic environment was not encouraging, not good. The foreign government pursued policies which could help its own country without having any regard for the economic development of India. After independence in 1947, government of India steps for the development of the country. The first industrial policy was announced in 1948 and then in 1956. the main role of the development was given to the public sector तेनु public sector के मिधी development करा जिवो ताहा ही मुड़ अब्जेक्टिव थिला 1948 and 1956 industrial policy रो the role of a private sector was limited to certain sectors तेनु किछिरे sectors बा किछिरे private sectors रो importance दिया जाओ थिला बाट मुख्य तो 90% importance कहा उपर थिला public sector उपर थिला जोड़ा कि तुमरा 1990 जाए फुल्फिल है परिला नहीं the impact of various policies followed by the government was not significant तेनु 1948 रे बंग 1956 रे जोँ initiatives बा policies निया जाइतला ताहा significant नथिला किछि मात्रा रे the objective set under the development plans could not be achieved अचीब मद्यों है परिला ए situation arose when एजिन्सों को notice करा when RBI Reserve Bank of India and State Bank of India had to sell and mortgage gold in order to meet the foreign commitments तेनु लोकोमान को ठारू फोरें ठारू जो रून निया जाइ थेला ताक को फुल्फिल्मेंट करिवा पाई RBI एबंग SBI सुन्ना को विक्री कोले एबंग बंधाप कहिले उजी उची तो एत्ते ख़राब situations आसी जाइ थेला ता सेही situations को अबरकम करिवा पाई फाइनली 24 जुलाई 1991 अंडर दी चेर्मेंशीप अफ डक्टर मनमोहन सिंग अब सेत्ते वाले प्राइम मिनिस्टर थेले पीवी नर्शिमा राव मुख्य तो यांकु डक्टर मनमोहन सिंग्जे की आमर एकस्स प्राइम मिनिस्टर आम देशर है सम्मरे फाइनस मिनिस्टर थेले यांको father of new economic policy 1991 मोध्यों कुआ जै यांको रहा importance बहुत रही ची अज़ फाइनली कों कले 24th July 1991 दे new economic policy को develop कले गवर्मेंट अफ इंडिया announced new industrial policy or new economic policy in 24th July 1991 Dr. Manmohan Singh plays a major role for the development or developing this policy this policy gave a new direction to the economic this policy used a new era by announcing new initiatives for the private sector तेनु एई नुवा जो industrial policy 1991 करा गला एठीरे बर्तन private sector मानुको इंपोर्टांस दिया गला government देखिला ज़े केमिती आमें टंका केमिती अधिका generate करे ही परिवा तेनु एमने जी कि Manmohan Singh थी ले ये प्रपोजाल देले बास ये कोईले जे आमें जो अधिका प्रब्लिक सेक्टर मानुको इंपोर्टांस देई थिले आन एफट वास मेट तू रिमूब दा हडल्स इन दा प्यात अफ डेवलोप्मेंट त्यों डेवलोप्मेंट रा बाटर रे जो हडल्स गुडिका आसुथेले जो बाधा आसुथेले तकुमोध्यों दूरे ही दिया गला त्योंनु केमिती कौण कौण सू बाधा आसुथेले केमिती दूरे ही दिया गला आमें धिरे-धिरे करी जानिबा 1991 रो एकनोमिक पॉलिसी रे किछी अबजेक्टिव्स बाँ फीचर्स रही तेला आबोलीशन्स अफ इंडस्ट्री लाइसेंसिंग त्योंनु पुर्बुरु कौण तमें जो दिगुडे इंडस्ट्री क्रियेट करू थोला बिजनेस स्टार्ट करू थोला गवर्मेंटर लाइसेंस नवाको पडू थोला बट बर्तमान कौण हैला किछी टा इंडस्ट्री कु छाड़ीकी जमिती सिगारेट, लिक्यूर, केमिकाल इंडस्ट्री जेला तो एही बुली भाबर किछी हाजाड इंडस्ट्री कु छाड़ीकी बाकि जे कौन सी इंडस्ट्री करीब बिजनेस जने करीब ता पाइं लाइसेंस राबस्ट्र क पड़ीब नाई Limited role of public sector, तैनु बहुत गुड़ी है public sector, बाइ मुख्य तो सबु public sector कुछ convert करी दिया गला private sector रे, private sector रे convert करी दिया गला के बड़ तीनोटी public sector कुछ चाड़ी की, कौन, कौन, रेल्वेस, एटोमिक एनर्जी, और पेट्रोलियूम, ए तीनोटी sector कुछ चाड़ी की, बाकी सबु स सेक्टर कु प्राइवेट माना को हातरे हस्ता अंतर करी दिया गला, बास, सेमा ने, जो जते गुड़ी है public sector रे, सेगुड़ी कु प्राइवेट वाला ही, कंट्रोल करी बे, नेक्स्ट कोईला, लिब्रलाइजेशन्स अफ फोरेन इन्वेस्मेंट्ट, तैनु करी दिया गला, सोधेट सेमाने, अधिकरु अधिकर्ण एबंग, फ्रीली इन्वेस्टमेंट इंडियारे करी पारी बे, जहां दोरा कि इंडियारे करेंशी रों इन्क्रीज हब, लिब्रलाइजेशन अफ फोरेन ट्रेड, विडेश सही तो आमें ट्रेड करी पारी बा, फ कीज़ान एक आडप्ट करा जिबान। नेक्स्ट सेटिंग फोरेंड इन्वेश्टमेंट प्रमोशन बोड एफ आई पीभी इफ आई पीबी कु टियरी इसेटप करा गोला जिए कि देखी बोजे फोरेन रुख जो इन्वेस्टमेंट गुड़ी को इंडिया को आसुची सेगुड़ी को केमिती ठीक भाबरे हब जदी कुणुसी प्रोब्लेम हुची बा जदी भी किछी प्रोब्लेम्स रहुची ताले इफाई पीबी बोर्स बा जो बोड़ी टी त तकु जुचन करीवे. नेच्स्ट इंसेंटिस फर दस्मॉल स्केल सेक्टर, टहनों के बड़ा बीगनुँँआ स्मॉल स्केल सेक्टर को केमिती इंपोर्टांस दिया जिबो, तारा मध्या केमिती development करा जिबो, सेडा मध्या अब्जेक्टिव्स रखा गला फी नियू पुर्बोरु बेस जिन सटीकुवी मध्यों बुझेवा अबस्य कथिला सेतिपएमुष एगुडिका मध्यों पढ़िली तुम्हें तकुम अधियों नोट करीबा ता सहीत है अब जतावले तुम्हें लिब्रलाइजेशन और प्राइवेटाइजेशन बाग गलोबालाइजेशन को पड़िवा सेत्तावले तुम्हा माईंडरे गोट्टे इमाजिनेशन सासिवा गोट्टे इमेज क्रियेट हवा जनाए अक्चुली एगुडिका काण ओके जद्धी मोँ डायरेट पढ़े दी थांती लिब्रलाइजेशन, प्राइबेटाइजेशन, ग्लोबालाइजेशन तुम्हा में एग्जामिनेशन सासिवा पढ़ेशन, पूरागोशी पढ़ेए थांता बट तुम्हार गोटे बेस क्रियेट हवा जनाए अक्चुली एगुडिका काण भुझे एला? लिब्रलाइजेशन और ओडियार अर्था उठी काण गोटे कोढ़ेशन काण भुझे एला? भुझे एला? भारत विश्वा जद्र हवे भी देसरएची समस्तियों सहित बिजनेस करिवा तुम्हार विभा जन्स बाहारको गले फोरेंड करन्सी इंडिया गवासिव एबंग आमे भी फोरेंड रू किछी जो नुआ टेक्नोलोजी रोईची ताकु मदे आडप्ट करी कि आमा देशर डेवलोप्मेंट करे ही पारीबा पोके एजो एकॉनमीक पलिसर मुख्या कराणा कहीं तेला जे एकॉनमीरोड डेवलोप्मेंट ही जोगोणी पावार पॉबिक वह सेक्टरों को क्या बड़यी इंपोरटन्स देया गला बाट पॉबिक सेक्टर अभी फूल डॉप्मेंट है ही पारिला ना ही बॉर्तमान मनमों सींकोईले जे पॉबिक सेक्टर अमे जो टार गेट रखी तेले सेड़े टो है जही पलला नीं बुजी बुची? ओके, so one by one आमें देखिवा liberalization, privatization and globalization so, what is liberalization? liberalization means liberating the industry and trade एटाको trade करिवा पिले trade from all unnecessary restriction, license and quotas तेनू, देस्वर जो business गुडी को लोको माने करू थिले जो नियम कानून थिला जो नियम कानून रे कोड़ कर दिया गला बहुत गुड़िये नियम कानून जोड़ा कोकी unnecessary थिला, जो restriction लगा जाओ थिला business करी बारे, बाई industries रे से restriction को हट्टे ही दिया गला से license गुडी को, आगुरू कोण थिला ना जेकोन सी तुम्हें industry करो, business करो तुम्हों को government र लाइसेंस र आबसकता पड़ू थोला बर्तमान किछिटा इंड़स्ट्री को छाड़ी की जमिती liquor, cigarette एक किछिटा इंड़स्ट्री को छाड़ी की बाकि सबू इंड़स्ट्री स्टार्ट करी बाज़ो जो जने लोको business करी बागो चाउँची ताको government र अपरुबालर आबसकता पड़ी बाणनाई एबं बहुद गुडिये कोटास जमिती थिला जमिती की टैक्स लागू थिला, टैरिफ लागू थिला सेगुडिकु मध्यों हट्टे ही दिया गला और थात कोड़ो करी दिया गला अगुरु जु एते strict rules and regulations रही थिला business करी बागा पाई, industry मानों को पाई government जु strict rules and regulations करी थिला से strict rules and regulations टिके कोड़ो करी दिया गला याको ही liberalization कोई गला so that industry माने निज़ निज़ भीतरे freely trade करी पारी बे, freely business करी पारी बे ok it leads to the strengthening of the market oriented economic there are virtually no restriction on the level of productions and processes the important exports of goods and services तेनु जु रेस्ट्रिक्शन को हटाई दावा परे गोटे industry freely तांकर प्रड़क्शन करी पारी बे अगुरु रेस्ट्रिक्शन लागी तेला जो लोको एमिती प्रड़क्शन करी पारी बे पठेई बा ताले सहेटा गूर्ड़क्श रोपईसा आमपाखवासी बो जदी government कोईला जे तुम्हे मैक्सिमूम दसटा गूर्ड़क्श बाहर कु पठेई पारी बो ताले एटा तो इंडिया रही लोसना तो सेतधी पाएंं गवर्मेंट र आप्रूवाल दर्वतेला प्रप्ती इंडिया करा गाला जोदी प्रोडक्शन कर चो तो एथी पाइं गॉर्मेंटर आप्रूबाल दाकर अधर बाई सम्मस्ता यहार ब्याड इूटिलाइजेशन करी पारीवे यहार बेथी तो जेकोंड सो भी इंडोस्टी जोएला सेमाने फ्रीली बिजनेस जोइन करी पारीवे एक्सपोर्ट मिनिंग अफ लिब्रोलाइजेशन तो यहार बेथी फीचर्स रोईची जो फीचर्स को भी पढ़िल तुम्हें बूजी पारीवे लाइसेंसिंग सिस्टम वाज आबो लिस्ट एक्सेप्ट फर थ्री इंडोस्टी त्री इंडोस्टी गोईची बड़ माक्सिमम मोर दन थ् अफ बिजनेस अक्टिबिटी तेनु बर्तमान आगुरू कोन थेला ना लोको माने बाहर देसोरू टेक्नोलोजी बा जिनिसवगुड़ी को इंपोर्ट कोरी पारू नो थेला अधिका ट्याक्स दबाकु पड़ू थेला बास एगुड़ी कोरे टैरिफ लगे दिया जाओ बर्तमान गुड़पनेंट कोन कला ना जो कस्टम डुटी डुटी रोईला टैरिफ रोए गला एगुड़ी को कम पारी देला लोको माने चाही लेकन बाहरू इंपोर्ट कोरी पारी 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 बाध बोड़े इंडोस्टिआ चाहुचि जो जिनिसवगुड़ु परड़ किमिती ना अगुरु एक्सपोर्ट कर ला यावले लोकोमान कु बसे इंड़स्टि कु एक्सपोर्ट डिउटी दबाकु पोडू दोला जहा दोला कि लोकोमाने बिधे शोकु जिन्सों पठेवा कु सेत्ते। अलाव करी देलाट देखिया गह संथीड़ितरीं गर्वेलए कुछ कुछ प्रितेहिद सेक्टर शेक्टर मानेगल वॉलाव कुछा कि आने सब्घकर पतामय बॉपन्दिर अधिया बहुत शिक्परिया अगेँ अंटृ कुरही डहीछ करेव है freedom in fixes अनो price तो इंडस्टीज माननों को freedom देज़े गला ज़े सेमाने तांको goods और price को निजे fix करी पारी बे केते डंकारे सेमाने जिनसो कीना विका करी बे सेट सेमाने निजे fix करी पारी बे banks were allowed to fix the lending rates तो लेंडिंग rates बाँ banks और जो rates गुडि को रोही ची से rates गुडि को fix करी आप में banks को मजय पर्मिशन दिया है गला so that bank वाला ठीके अधिका rate चार्ज करी बे ये बंग अल्टिमेटल आमा देसरा income जनरेट हवो ओके अधिका rate चार्ज करी लोको मानने गोट पहिसा government पाखु को आसिबो आरे government पाखु को पहिसा आसिबो माने कणण government से पहिसा कुने की एगें देसरा development रे खर्च करी बो ना and the last one is making it easier to attract the foreign capital and technology to India तो नु बहुत गुडि ये नियोम कानून रे कोहड करी दला फड़ोरे बहुत easy है गला जे foreign रो capital गुडि को देसरा को आसिबो लोकोमाने FDI FDI foreign direct investment and FPI foreign portfolio investment थूरे आमो देसरे investment करी पारीवे जहादोरा की foreign capital इंडिया को आसिबो आमे जोदी अधिका जिन्सो एक्सपर्ट करीबा तादोरा मुदियो foreign capital आमो इंडिया को आसिबो एमों technology मुदियो इंडिया को आसिबो मुझे येला नेक्स्ट आसिला प्राइवेटाइजेशन प्राइवेटाइजेशन दो अर्थ आगुरुस प्रत्तेक्टी और्गानाइजेशन बा सेक्टर government हातोरे थिला अर्थाद यार ओनर मुदियो government थिला एबंग याकु कंट्रोल करीबार अधिकार मुदियो government हातोरे थिला किन्तु बर्तमान के बड़ो बर्तमान मने 1991 रे 1991 रे तीनोटी सेक्टर कु छाड़ीकी बाकि सबु सेक्टर कु प्राइवेट वालांको हातोरे दिया है गला से तीनोटी सेक्टर हेला कण ना railways, atomic energy and petroleum एई तीनोटी सेक्टर कु छाड़ीकी किछी इंडोस्ट्री जेमिती रोईला जेमिती की petroleum गोड़े देखा जहारो की management दाइत्यो government हातोरे ना रोईकी private sector वालांको हातोरे रोईबो तामाने ownership तो government हातोर रोईबो बट management प्राइवेट वालांको हातोरे रोईबो सो privatization कोईले दीड आ जिनसो गोटे हुची government sector को convert करी देले private sector है दित्योटी हेला sector तो government रहीबो बट government undertakings रहीबो बट तामानेजमेंट दाइत्योटी private वालांको दिया जिबो सो पड़िवा privatization means allowing the private sector to set up more of industries that we are previously reserved for the public sector public sector थिले private sector करी दिया private वालांको हातोरे हस्तांतर करी दिया गला degree of privatization judged by the extent of ownership transfer wholly or partially from the public to the private तेनु बहुत गुड़े public sector वालांको private ownership वा control wholly और था संपुन वा partially किछी मातर private वालांको दे दिया गला it also refers that the induction of private management and control in the public enterprises ये इंडेस्ट्री थी पॉब्लिक इंडेस्ट्री थी बबा enterprise थी बबा management प्राइवेट वालांको हातोरे दिया है जमीती बर्तवान दख electricity टी जतलो government हातोरे थिला undertakings electricity प्राइवेट सेक्टर प्राइवेट सेक्टर ना प्राइवेट सेक्टर वालांको so features of a privatization प्रथमे giving greater role to the private sectors and reduce the role of a public sector to achieve this government redefine the role of a public sector in NEP 1991 national economic policy in 1991 again public sector वालांको redefine करे दिया है गला और थार किछी role प्राइवेट सेक्टर वालांको दिया है गला third purpose of this to improve the financial discipline and facilitate modernization तो अनु देसर finance केमिती create होब finance केमिती generate होब सेट मोध्यो टार्गेट रखा गला ताहा सोई तो modernization पाई मोध्यो objective रखा जाई थेला new economic policy it was observed that एटा अबजर्ब कोरा जाई थेला जे private capital and managerial capabilities could be effectively utilized to improve the efficiency of the PSU okay तो अनु private capital एबंग प्राइबेट रो जो managerial capability रोई जी ताहा PSU थारू better ही पारीव PSU थारू better ही पारीव सेथी पाई बहुत गुड ये PSU management दाई तो private organization बालांको दिया है गला government देखिला जे management दाई तो private sector को देई देले गवर्मेंटरा खर्चा काम पड़ीव ताहा सहीत पबलिक मानना कथारू ठीक amount भी जनरेट ही पारीव जामी ती electricity गवर्मेंट गटे employee को अपवेंट करीव गटे लोको मानना कथारू electricity बिल कॉलेक्ट करिया पाई तो इस लोको को अधिक amount दोको पड़ीव ब Влад ?" le replica प्राइवेट अरगनाईजे़षण यह ताह्ँ प्राइवेट मेंटरा औरको बिल इभं ताकि हम लोको मानना कथा कार्या के आपड़ीव न्या प्राइवेट गीजी इस बिल कलेट करीबो तांकु से मने हार ली 2-3,000 देबे तो एतिरे कोण अमाउंटी कमी गला एबंग लोको मने कटारू बिल भी कलेक्टशन है गला तो इवली बहाँ अपरे प्रत्ति एक्टी पॉब्लिक सेक्टर यूनिट रा कंट्रोल पाई प्राइवेट सेक्टर वलांको एमाने एमाने करा कंडिशन को देखिस एमाने डिसाइड करीबेजे एगुडी को री स्ट्रक्चर करा जिबो अन्ना एगुडी को क्लोस करा जिबो री स्ट्रक्चर माने एगुडी करे किछी नुआ डेवलोपमेंट करा जिबो किस एगुडी को भला चालूनी लास होची तो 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 तेन्व को री तको बौन को दावा, तो एग उडिको मोध हो इंपलिमेंट करागला, एगउडिको मोध देवलप करागला, तो एगउडिको कीछी तुम्होरा फिचर्स तेला प्राइवेटाइजेशन रौट बट बेसिग मानना रखा, जा government undertakings गुड़ी कु प्राइवेट माना को हातरे दिया है गला, that is privatization. And the last one is globalization. Globalization माने, integrating the economic of a country with the world economics. जो ओडियारे बुझियाकु गले, आमों देशा जदी विदेशा सईता संपर कर अखीब, आमें विदेशा कु जिनिशा दबा, विदेशा दू जिनिशा आणी बा, तो एमीती जदी परस्परा वितर संपर कर अखीब, ताल आमोरा मध्यों development हावा. आमें जो दी बाहरा कु जिनिशा सेंड करीवा, ताल आमों बाहरा कॉरेंसी आमों इंडिया गवा सीवा, बाहरा टेक्नोलोजी आमें आडप्ट कले, आमोरा मध्यों development हावा, तो याक्कु globalization कुवा गला, तो एठी तुमें वार्टी देखी परूँ तुब गलोबाल और थ शुद नाट बी एबार, on the entry of a foreign, on the entry of a foreign investors coming to the country, and entrepreneurs are also allowed entry in the other country, तो गलोबालाइजेशन टी करा गला, तो गलोबालाइजेशन टी करा गला अथी पाई, जा गवार्मेंट कोईला, जे तुम्मरा, दखा कोईला, इस इंप्लाइस आट, तो नाट बी एबार, तो नाट बार, foreign रे जुँ investor माने रोई चोंती, से माने जमीती, इंडिया रे इंवेस्ट करी पारी बे, ओके, और इंडिया रे जमीती, इंट्रपेनर्स माने रोई चोंती, से माने केमीती, foreign country रे इंवेस्ट करी पारी बे, foreign country सितो ट्रेड करी पारी बे, तो एई सुब काम करी प्रतिवंद को नरोय बा दरकार से जिन्सों को उठे दिया गला ताको ही ग्लोबालाइजेशन को आ गला ओके या पुरबरु बहुत गुड़ी रेस्ट्रिक्शन लगा जाए उतला बड़े आराम से लोकमाने बाहर को ट्रेड करी पारी बाहर लोकमाने आमों इंडियारे बि सेल करॉंती तमये दख मारती Suzuki Boli Car थीला Сिय गुट eğ फ़कांबाने इंडिया रे बिजनेस को उतत ख शामे दखांब kg ग्लोका कोल्ला कुलस्टा इंडियारे बिजनेस को उतला गला इंडियारे बिजनेस को उतला एंडियारे बाहर अप्चा नवुचि लाइल एमा दो There is a free flow for import and export and foreign regulations are also avoided. तो आमें आमों देस्सोर जिनसो बाहर को पठेबा एक्सपोर्ट करीबा बाव बिदेस्वर जिनसो आमें इंडिया रहा आणि इंपोर्ट करीबा सो एगुडिको फ्रीली हवा दरकार. उके सेथी पेज़ जो regulations रहीची, rules रहीची, सेगुडिको अभाइट करीदिया गला बाव सेगुडिको रहीची कोःड करीदिया गला इस ग्लोबालाइजेशन. In fact, globalization means internationalization of the economic of a country. तेनु गोट्टे देसर एकोनोमी कु इंटरनेशनलाइजेशन करीबा बा गोट्टे देसर पुरा विश्व दरवार निजो कु उपस्थापन करीबा कु ही आमें ग्लोबालाइजेशन बोलीकवाओं बुझियेला तार कीची फीचर्स रोईची पिले बर्तमान फीचर्स तुम्हे भी मध्यों पड़ीले जानी पारीबा देखा पिले आगुरु गोटे थिला फेरा फोरेन एक्सचेंज रेगुलेशन आक्ट तेनु फोरेन्रे जो करेंसी गुडिको आमरो ट्रेड हुए फोरे तुम्हे मने बेसी बुझोनी जे फेरा र मानने कोण तार अबजेक्टिप्स कोण फेरा कोऊं करू थला फेमा र और अर्थक कोण फेमा कोऊं करूची शेगुडिको बुझोनी बास एत्तिके मन रख़ो आगुरु फेरा थिला 1991 ताकु फेमा करी दिया गला देन, FDI वाज लिब्रलाइजड भाई आलाविंग मोर दन 50% सेयर्स इन सम सेक्टर्स त्योनु बिदे सुरु जो लोको माने इन्वेस्ट करू थले इंडिया रे पोई सा शेगुडिका में FDI को थले फोरें दिरेट इन्वेस्ट्मेंट 1991 रे कुण हेला ना किछी सेक्टर रे 50% जाए आराम से सेमाने विदाउट गुर्मेट रे पर्मिशन रे इन्वेस्ट करी पारी बे next convertibility of rupees is allowed so rupees को foreign currency रे convert करी आपाई मोधिया अलाव करी दिया गला अर्थात आमें आमोरो rupees को dollar रे convert करे ही पारी बाए आमोरो rupees को तुमोरो Japanese बाव Spain रो तांकर रो करेंसी ची सेगुडिका में आमें convert करे ही पारी बाए यह थी पाइं करी दिया गला बिकाज आमें business कर ले वार्ल सोईतो ना तेनु वार्ल रे जो जो currency चाली ची आमो देसरे currency को आमें तांकर देसरे convert करे ही पारी बाए यह थारा कोण हब ना foreign currency बी इंडिया को आशी बो India currency बी फारें को जीबो इंपोर्ट करी बारे बहुत प्रोब्लेम करा जाऊ थाला बिदेसरे लोको मानां कट्रू जिनिसरानी बारे मध्यों अस्सु भी धाऊ थाला गोटे सपोज इंडिया रे गोटे इंडस्ट्री अची से raw material जोदी फारेंड रू पर्चेश करू ची ताको कम्प्राइस पड़ी बाट द्यू टू गवर्मेंट रा बहुत गुडिया restriction थाला आमा इंडिया रोलोको माने इंडिया रो इंडस्ट्रीज माने चाहिले जिनिसराकु प्रड़क्षन करीकी बाहरे एक्सपोर्ट करीए पारीबे सेथी पाई जो duty गुडिको लागू थाला, export duty जो लागू थाला, excise duty लागू थाला, तक्कुम अध्याँ, एबोलीस्ट करी दिया गोला, सो देट अधिकरु अधिका एक्सपोर्ट करा जिबा, एक्सपोर्ट जटे अधिका करा जिबा, हमाँ foreign currency इंडिया को आसिबा, And the last one is, tariff structure was rationalized, tariff र अर्थपिले, barriers कीछी प्रतिवंद को लगा जाऊ थला, आगरू government को उथला, जे एतिकी परिमानरे आमें जिन्नी सा कीणी पारीबा, एतिकी परिमानरे आमें जिन्नी सा बिकी पारीबा, एतिकी टंकारे बिकी पारीबा, एतिकी टंकारे कीणी पारीबा, जडि तम्हें एतिकी परिमानरे जिन्सा बिकीरी करूच तला, तुम्होंको एतिकी टाक्स दबागो पडिवा, एई जो सुब बेरियर्स लागू तला, तक्कु आमें tariff वलिको, तक्कु मधि रेस्नलाइज करी दिया गला, और थाथ एतिकी के कोहड करी दिया गला जाया पुर्बुरु तुम्होंको ओबराल आइडिया आसीवा दरकार, जे तीनिटा जिन्सा काण, काहीं की आसीला, एई तीनिटा जिन्सार काण काण करा जाया, जो मुँ जोस तीनिटा जिन्सा को आउधर कोई देऊची, लिब्रलाइजेशन मानने हला, नियम कानुन जो पुर्णी के कोघ देऊची आए गला, जो देऊची आडिया बहुत इंडस्टी बिजनेस जोइन करिवा को चाहूं थिले, किंतु करी पारू नो थिले, द्यू टू गवब्मेंट रो किछी रेस्ट्रिक्शन थिले, सेडा बरतान कोघ लिए गला, तेनों सम्मस्ते बिजन ग्लोबालाइजेशन र अर्थ निज गोट देश्वर अर्थ नितिकु विश्वदरवार प्रतिष्ठ करीवारा सुजग मध्यों दिया गला इंटिग्रेटिंग दो एकोनोमिक अफे कांट्री विधा वर्ल्ड एकोनोमिक आम देश्वा विधेश्वा ट्रांजाक्शन बिदे सुरू आमें जिंसवा इंपोर्ट करीवारा सो देट याट युनिटीस पावर कहां दिन एको ताहीं बड़ा तो समझ तेदि मेली मिसी की चलीबा तो समझ तिंगोड डेवलोप्मेंट हवो तो दिस वाज अल अबाउट ल पीजी येबंगे लिपीज येबंगे ल पोरिंग लागिवा वीडियो देखिवा पाई, पाठा पड़िवा पाई, बट एक्जाम जहतु पाखे ही आसीची, तुम्हों को एसोबु जिन्सों को अभवेड करी की, ओनली फोकॉस करी वागो पड़िवा पाठा पड़ा प्रति, हैला? आजरो क्लास्टी को इडरो कि बा, देखा पापुनी नेफ्ट क्लास्रे, तिल देन, वे नायस ताम, और वीष यू आल रे वेस्ट पर एर ए्ग्याम.